जय श्री कृष्णा दोस्तों, Radha Ki Rasoi me aaj main aap sabke saath share karungi kache aam ki khatti meethi launji ki recipe. Friends, aam ka season ho aur ye khatti mithi ना खाएं, ये कैसे हो सकता है? फ्रेंड्स, ऐसा कहा जाता है कि सीजनल फ्रूट से बने हुए कोई भी चीज़ हमें एक बार ज़रूर खाना चाहिए। तो चलिए देर किस बात की, रेसिपी शुरू करते हैं। मैंने यहाँ सात से आठ मेरे पास कच्चे आम थे, जिसको मैंने अच्छे से धो करके काट लिए हैं और काट करके उसे पानी में थोड़ी देर के लिए रख दिया था ताकि ये काला ना पड़े। फिर इसको अच्छे से हम पानी निकाल लेंगे और आम का पानी हमें अच्छे से सुखा लेना है। तो अब हम बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो कढ़ाई में दो चम्मच जितना हम ऑयल डालेंगे। ऑयल आप कोई सा भी ले सकते हैं, लेकिन सरसों ऑयल सबसे बेस्ट रहता है। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच मेथी दाना डाला, एक छोटा चम्मच खड़ा जीरा, एक सूखी मिर्च और एक छोटा चम्मच कलौंजी कहें या मंगरेल और एक छोटा चम्मच सौंफ, एक छोटा चम्मच हींग पाउडर डाल देंगे और अच्छी खुशबू आने तक इसे हम थोड़ी देर भून लेंगे। याद रहे, इस फोरन को हमें जलाना नहीं है, बस बढ़िया सी खुशबू आने लगे फिर इसमें हम कच्चे आम को डाल देंगे। डाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके बिना कवर किए इसे हमें एक मिनट के लिए भुनना है, बिना कुछ डाले। फ्रेंड्स, आप हमारे इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा करके ऑल कर दें। इससे हमारी हर रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचेगी। तो इसके लिए हम एक स्पेशल मसाला तैयार करेंगे। मैंने एक छोटा चम्मच खड़ा जीरा लिया, एक सूखी मिर्च और एक छोटा चम्मच सौंफ। सौंफ का फ्लेवर बहुत ही अच्छा होता है फ्रेंड्स, सौंफ को स्किप ना करें। इसको अच्छे से हमें रोस्ट कर लेना है। रोस्ट करके इसे हमें कूट लेना है। हमें दरदरा ही इसे कूटना है। इसे एक अलग ही टेस्ट लाएगा aam ki launji में और बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होगा। तो ये मसाला हमारा रेडी है। एक तरफ हम आम को चेक कर लेते हैं। तो आम भी एक मिनट में देख सकते हैं कलर इसका चेंज होने लगा है। तो यहाँ पे हम एक छोटा चम्मच बिल्कुल नमक ऐड करेंगे, जो इस लौंजी को एक अलग ही स्वाद देगा इसमें और बैलेंस करेगा। इसमें कलर आने के लिए कश्मीरी मिर्च पाउडर छोटा सा चम्मच से मैंने इसमें ऐड किया है। अब डालेंगे एक गिलास जितना इसमें पानी और इसको कवर करके एक उबाल आने तक हमें इंतज़ार करना है। फ्रेंड्स, आपके घर में ये लौंजी कौन बनाता है और आपका फेवरेट है कि नहीं, आप इसे कमेंट में करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। तो एक उबाल आ चुका है। अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। अब इसमें ऐड करेंगे जो हमने मसाला तैयार किया था ना, उसको ऐड कर देंगे। ये भुना हुआ मसाला है, इसमें अच्छे से और पक जाएगा और बहुत ही अच्छा इसमें बढ़िया सी खुशबू लाएगा और टेस्टी तो बनाएगा ही।
यहाँ पर मैंने लगभग 200 ग्राम गुड़ लिया है, इसको भी ऐड कर देना है और लगभग पाँच से छः चम्मच चीनी का इस्तेमाल मैंने किया है। फ्रेंड्स, ये आपके आम के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका आम कितना खट्टा है, उसके अनुसार आप चीनी और गुड़ डालें। आप चाहें तो केवल चीनी में और केवल गुड़ में भी बना सकते हैं। मैंने दोनों इस्तेमाल किया है यहाँ। इसे और भी ये टेस्टी बनता है और बहुत ही खाने में स्वादिष्ट लगता है। तो इसे अब हम कवर कर लेंगे। कवर करके इसे अच्छी थिकनेस आने तक इसे हमें इसे पकाना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। अभी ग्रेवी थोड़ी सी पतली लग रही है। इसे एक से दो मिनट के लिए और भी हम पकाएंगे। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लग रही है आप कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो यहाँ अब उबाल देखकर ही पता लग रहा है कि इसकी थिकनेस बढ़िया आ गई है, जैसी थिकनेस हमें चाहिए। और इसे जैसे जैसे ये ठंडा होगा वैसे वैसे इसकी थिकनेस बढ़ती जाएगी और बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। तो यहाँ पे मैं इसे आम को फॉक से दबा करके दिखा देती हूँ। बहुत ही ये पक चुका है बिल्कुल अच्छे से। तो ऐसे मैंने गैस से उतार लिया है। देख सकते हैं बढ़िया सी बनकर ये aam ki launji बनकर रेडी है, जो कि गर्मी में इसे ज़रूर खाना चाहिए सबको। तो आप सब भी इसे ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स, हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.